दोस्तों Excel में माउस पे करोगे अगर काम तो पता ही नहीं चलेगा कब हो गई सुबह से शाम। जी हाँ दोस्तों, और अगर आप Excel में कीबोर्ड पे करते हैं काम तो काम फिनिश करके आप करोगे आराम। दोस्तों मैं कोई पोएम नहीं गा रहा हूं, मैं बता रहा हूं Excel में सुपर फास्ट बनने का तरीका। भाई कौन नहीं चाहता है कि Excel में सुपर फास्ट बने? तो सुपर फास्ट बनना है तो Excel की A to Z shortcut keys आपको पता होनी चाहिए। Excel की पूरी Shortcut Keys का एक वीडियो बनाने का प्रयास मैंने यहाँ पे किया है। प्रयास कैसे लगा वो बाद में कमेंट सेक्शन में बताना, लेकिन पहले मैं बताऊं कि Excel की basic to advance shortcut keys मैंने यहाँ पे इंक्लूड की है। डेली ऑफिस में जो Shortcut Keys लगती है वो भी इसमें इंक्लूड है, या फिर Excel में कुछ ऐसी हिडन Shortcut Keys है जो आपको पता नहीं होगी अब तक, वो भी आपको पता चल जाएगी, जिससे आप डेली अगर Excel में काम कर रहे हो तो उसका स्पीड दुगना, तीन गुना, चार गुना भी होने के चांसेस है, लेकिन इन Shortcut Keys का इस्तेमाल करोगे तो। तो इसके लिए आपको करना क्या है, इसका ई बुक भी हमने दिया है, ई बुक हमारे ऐप पे अवेलेबल है। जो भी शॉर्टकट की जितनी भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको अभी, वो सारी की सारी ई बुक में अवेलेबल है, वहाँ से आप उसे पढ़ भी सकते हैं, भूल गए तो उस ई बुक से देख भी सकते हैं, रिपीट भी कर सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। सारी चीज़ें हमने अवेलेबल करके दी है आपके लिए। अब ये बड़ा वीडियो ज़रूर है, लेकिन इसमें हर एक शॉर्टकट की को मैंने डिटेल में अलग अलग डेटा पे कैसे काम करना है, वो इस्तेमाल कैसे करना है वो बताया है, क्योंकि बेसिकली Shortcut Keys का पीडीएफ तो मैं ऐसे ही आपके साथ शेयर करूंगा तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। जब एक्चुअल डेटा आपके सामने आता है तो वो शॉर्टकट की कैसे यूज होगी उस डेटा के ऊपर, ये भी मैंने एक्सप्लेन किया है। तो इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने हमेशा की तरह हंड्रेड परसेंटेज दिया है। आप भी अपना हंड्रेड परसेंटेज दे दो, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करो। हमेशा लाइक पहले मांगता हूँ क्योंकि ये ज़रूरी होता है। लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए वीडियो को, और साथ ही में Excel Tutorial चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए। अब हमारे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। असली टॉपिक है Excel की एक सौ एक Shortcut keys. Let's begin. दोस्तों पहली शॉर्टकट की की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं कि अगर आप इन शॉर्टकट की का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, जो कि मैंने इंग्लिश और हिंदी मीनिंग के साथ यहाँ पे पूरा का पूरा पीडीएफ बनाया है पूरे शॉर्टकट की का, तो आपको एक जगह पे मिलेगा जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो है हमारा ऐप। हमारे ऐप में और बुक सेक्शन है जहां पे आपको ई बुक पढ़ने के लिए मिलते हैं। साथ ही में ये ई बुक का पीडीएफ डाउनलोड के लिए भी अवेलेबल मैंने करके दिया है। जी हाँ दोस्तों, ऐप पे और बुक सेक्शन में बहुत सारे ई बुक आपको पढ़ने मिलेंगे और खासकर इस ऐप का पीडीएफ वहां पे आपको डाउनलोड के लिए भी मिल जाएगा। अगर आप डाउनलोड करने के लिए इंटरेस्टेड हो तो जरूर इस पीडीएफ को आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, जरूर चेक कीजिएगा।
और यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बताऊँ कि इसमें से कुछ Shortcut Keys आपको पहले से पता हो सकती है, लेकिन कौन सी पता है कौन सी नहीं पता ये तो वीडियो देखने के बाद समझ में आएगा, क्योंकि मैंने जो Shortcut Keys Excel में होती है वो सारी एक साथ पिक कर ली है। जो बिगिनर्स है उनको भी यूज़ हो जाए, जो एडवांस लेवल पे Excel सीख रहे हैं उनको भी यूज़ हो जाए, ऐसी सारी Shortcut Keys मैंने इस वीडियो में डाली है। तो आप अगर आप एडवांस Excel जानते हैं तो भी आपको वीडियो देखना ही है, अगर आप बिगिनर्स हो तो भी देखिए, क्योंकि आपको बेसिक भी Shortcut Keys यहाँ पे इंक्लूड मिलेगी। तो चलिए सबसे पहली शॉर्टकट की यहाँ पे देखते हैं।
नंबर वन शॉर्टकट की मैंने पिक की है फ्लैश फिल। फ्लैश फिल काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे यहाँ पे डेटा उसके लिए लिया है। स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है। मैं यहाँ पे जो मुंबई है, बस इस मुंबई को यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ और मुंबई टाइप करने के बाद मैं कंट्रोल ई बटन प्रेस करूंगा। क्या हो रहा है, इसमें से मुंबई जो टेक्स्ट है, मतलब आपको दिखाई दे रहा है लेफ्ट साइड का पिक हो गया है। चलिए मैं आपको और एक एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ। यहाँ पे राइट साइड में मैं नंबर लिख देता हूँ और ये जो नंबर है इसमें से है, ये पिन कोड में से, मतलब मुझे ये पिन कोड अलग करना है तो मैंने लिख दिया और कंट्रोल ई बटन प्रेस कर दिया। तो आपको दिखाई दे रहा है फ्लैश फिल करता क्या है, कंट्रोल ई फ्लैश फिल, ये उसकी शॉर्टकट की है। और फ्लैश फिल करता ये है कि ऑटोमेटिकली जो नंबर मैंने यहाँ पे लिखा है राइट साइड में से वो पिक करके ले रहा है। अच्छा, यहाँ पे देखिए ज्वाइन, तो चलिए मैं यहाँ पे करता हूँ एक काम, सचिन मैं लिख देता हूँ और जैसे मैंने सचिन लिख दिया उसके आगे मैं स्पेस देके यहाँ पे सचिन का जो सरनेम है वो टाइप कर देता हूँ और एंटर करने के बाद कंट्रोल ई प्रेस करता हूँ। वाह, इंटरेस्टिंग ना, आपको कोई फॉर्मूला देने की जरूरत ही नहीं पड़ी यहाँ पे। तो ऐसे फ्लैश फिल बहुत काम करता है, लेकिन फ्लैश फिल के ऊपर एक अलग सा वीडियो बनाऊंगा कि फ्लैश फिल से हम और क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। फिलहाल तो ये फ्लैश फिल पहली शॉर्टकट की थी हमारी। अब बढ़ते हैं दूसरी शॉर्टकट की की ओर। तो दूसरी शॉर्टकट की में मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे बहुत सारी शीट्स आपको दिखाई दे रही है। इस शीट में से मुझे एक शीट में से दूसरी शीट में जाना है तो मैं माउस से क्लिक करके जाता हूँ, लेकिन मैं अगर कंट्रोल पेज डाउन और पेज अप बटन प्रेस करूंगा तो मैं एक शीट से दूसरे शीट में मूव कर सकता हूँ। दिखाई दे रहा है आपको page up and page down. Control के साथ पेज अप और पेज डाउन करने के ऊपर आप एक शीट से दूसरे शीट में यहाँ पे जंप कर सकते हैं। तो अब बढ़ते हैं तीसरी शॉर्टकट की की ओर। तीसरी शॉर्टकट की है सिलेक्शन के लिए। अगर मैं चाहता हूं यहां से राइट साइड में मैं सिलेक्ट करूं तो मैं शिफ्ट और राइट एरो प्रेस करूंगा, इस तरह से सिलेक्शन हो जाएगा। या फिर मैं चाहता हूं यहां से तो शिफ्ट और डाउन एरो प्रेस करूंगा। मतलब कीबोर्ड से अगर मुझे सिलेक्शन करना है तो शिफ्ट और down arrow, right arrow, left arrow, ये एरो यूज करके आप सिलेक्शन को राइट लेफ्ट ले सकते हैं। मतलब माउस की जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे दोस्तों। सिंपल है ना। शिफ्ट के साथ अप एरो ऊपर सिलेक्शन, शिफ्ट के साथ डाउन एरो नीचे सिलेक्शन। तो इस तरह से शिफ्ट यूज करके आप सिलेक्शन को कर सकते हैं। ये थी हमारी तीसरी शॉर्टकट की। अब बढ़ते हैं चौथी शॉर्टकट की ओर। चौथी शॉर्टकट की क्या है मैं आपको बताता हूँ। सिंपल, अभी आपने सिलेक्ट किया था, अ, पर्टिकुलर सेल्स, लेकिन मुझे एक पर्टिकुलर रो सिलेक्ट करना है। तो जो भी रो में आपने कर्सर रखा है, सपोज रो नंबर फाइव में मेरा कर्सर है, मुझे इसे सिलेक्ट करना है तो मैं शिफ्ट स्पेस करूंगा। दिखाई दे रहा है शिफ्ट स्पेस से वो एंटायर रो सिलेक्ट होता है। आप कोई भी रो में कर्सर रखिए, शिफ्ट स्पेस, वो एंटायर रो सिलेक्ट हो जाएगा। और पांचवें नंबर पे है कंट्रोल स्पेस। पांचवें नंबर शॉर्टकट की है कंट्रोल स्पेस यानी कॉलम सिलेक्ट। तो आपको सिंपल समझ में आया होगा, कॉलम सेलेक्ट करने के लिए उस कॉलम में कर्सर रखना है, कंट्रोल स्पेस प्रेस करना है, वो कॉलम सेलेक्ट हो जाता है। शॉर्टकट की नंबर सिक्स। अच्छा, अगर पूरा शीट सिलेक्ट करना है तो कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस कीजिए, पूरा शीट सिलेक्ट हो जाएगा। वैसे कंट्रोल ए है इसके लिए, लेकिन मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल शिफ्ट स्पेस से भी पूरा शीट सिलेक्ट होता है, पूरे रोज और पूरे कॉलम सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट स्पेस।
सातवें नंबर की शॉर्टकट की है होम की, यानी कि आपका कर्सर कहीं पे भी हो, जहां पे आपको दिखाई दे रहा है अभी नेहा सिंह, इस नाम पे मेरा कर्सर इस सेल में है, मैं होम प्रेस करता हूं तो उसका लेफ्ट मोस्ट जो सेल है वो सिलेक्ट कर लेगा। जैसे एक कॉलम के अंदर ए सिक्स सेल यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। अब देखिए मैंने कर्सर रख दिया है यहाँ पे काले जो दिखाई दे रहा है ई फाइव सेल के अंदर, और मैं होम प्रेस करता हूँ तो वो डायरेक्टली लेफ्ट मोस्ट सेल उसे सिलेक्ट कर लेता है। खाली होम बटन प्रेस करने से आप लेफ्ट मोस्ट सेल को सिलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, आठवें नंबर पे मैं आपको बताऊं कि अगर आपका कर्सर यहाँ पे कहीं पे भी है और अगर आप कंट्रोल होम करते हो तो डायरेक्टली कर्सर फर्स्ट सेल पे जंप करेगा। कंट्रोल होम याद रखना है फर्स्ट सेल पे जंप करने के लिए। और नौ नंबर के शॉर्टकट की मैं यहाँ पे मैं बताऊं आपको कि कंट्रोल एंड अगर आप प्रेस करते हो तो डायरेक्टली आप जहां पे आपका लास्ट सिलेक्शन है, सेल है, जहां पे लास्ट टाइप है, वहां पे कर्सर आ जाता है। कंट्रोल होम फर्स्ट में आ जाएगा, कंट्रोल एंड आपको दिखाई दे रहा है लास्ट में आ जाता है। So control home and end eight and nine number की शॉर्टकट की है। अब shortcut key number ten, shortcut key ten में आती है पेज अप और पेज डाउन। हमने कंट्रोल पेज अप और पेज डाउन किया था एक शीट में से दूसरे शीट में जाने के लिए, लेकिन वर्कशीट के अंदर खाली पेज अप और पेज डाउन आप प्रेस करते हो तो क्या होता है, देखिए ये स्क्रॉल होते जा रहा है। मैं पेज डाउन प्रेस कर रहा हूं तो नीचे नीचे हम स्क्रॉल होते जा रहे हैं, आपको दिखाई दे रहा है ये स्क्रॉल कैसे होगा। अगर मैं पेज अप करता हूँ तो ये ऊपर स्क्रॉल होगा, page up page up page up page up ऐसे। तो कुछ एक पर्टिकुलर स्क्रीन पे यहाँ पे वो स्क्रॉल होने वाला है, जहाँ पे भी कर्सर है मैं पेज डाउन करूंगा नीचे स्क्रॉल होगा। एक पर्टिकुलर पंद्रह से सोलह रो यहाँ पे स्क्रॉल हो रहे दिखाई दे रहे हैं आपको। तो यहाँ पे मैं page down page up press करूंगा तो ये नीचे स्क्रॉल करने के लिए आपको यूज है। मतलब स्क्रॉल बार अगर आपका नहीं चल रहा है माउस का तो आप यहाँ पे पेज अप और पेज डाउन फटाफट कर सकते हैं नीचे स्क्रॉल होने के लिए। अच्छा, ग्यारह नंबर शॉर्टकट की मैं यहाँ पे आपको बताऊं कि अगर मैं इस पेज अप और पेज डाउन को अल्ट के साथ अगर प्रेस करूंगा तो ये राइट एंड लेफ्ट मूव होगा। जैसे अल्ट पेज डाउन मैं प्रेस करूंगा तो राइट साइड में मूव हो रहा है, दिखाई दे रहा है स्क्रीन राइट साइड में चली जा रही है। और अल्ट पेज अप करूंगा तो लेफ्ट साइड में आएगी। एक पर्टिकुलर स्क्रीन एक दस पंद्रह कॉलम के साथ यहाँ पे मूव हो रही है, दिखाई दे रहा है आपको। सो आप ऐसे भी कर सकते हैं, अल्ट के साथ पेज अप और पेज डाउन कीजिए तो राइट लेफ्ट मूव होगा, कंट्रोल के साथ पेज अप पेज डाउन करेंगे तो अप एंड डाउन मूव होगा। बारह नंबर शॉर्टकट की मैं यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे सिलेक्शन आप करते कैसे, मैंने आपको अभी दिखाया था, शिफ्ट करके शिफ्ट डाउन एरो प्रेस करते, राइट, ये हमने देखा था। लेकिन अगर मैं यहाँ पे F8 बटन प्रेस कर दूंगा और उसके बाद डाउन एरो खाली प्रेस कर दूंगा तो मुझे शिफ्ट के साथ सिलेक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी। मतलब आपको क्या करना है यहाँ पे समझ में आया, F8 होता है सिलेक्शन को स्टिक करने के लिए, फिर से F8 बटन प्रेस करना पड़ेगा दोबारा और फिर ये सिलेक्शन निकल जाएगा। दिखाई दे रहा है, अभी मैं शिफ्ट नहीं प्रेस करूंगा, यहाँ पे कर्सर रख रहा हूँ, मुझे राइट साइड में सिलेक्ट करना है, लेकिन शिफ्ट राइट एरो प्रेस करना पड़ता है। मैं F8 बटन एक बार प्रेस करूंगा, उसके बाद राइट एरो प्रेस करूंगा, आपको दिखाई दे रहा है बस एक ही एरो से, और उसके बाद डाउन एरो प्रेस कर रहा हूँ, एक ही एरो की से यहाँ पे ये सिलेक्शन हो रहा है, मुझे शिफ्ट बटन प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ी है। लेकिन इसका सिलेक्शन हटाने के लिए फिर से मुझे दोबारा F8 करना पड़ेगा क्योंकि सिलेक्शन वहां पे रिमूव हो जाता है, मतलब सिलेक्शन यहाँ पे कंटिन्यू नहीं होगा क्योंकि F8 ये होता है एक्सटेंड सिलेक्शन के लिए। सो F8 ये हमारी शॉर्टकट की थी। सो F8 ये शॉर्टकट की शायद आपके लिए यूनिक होगी, तो इस बात पे एक लाइक तो बनता है दोस्तों। शॉर्टकट की नंबर तेरह, अगर आपको वर्कबुक को क्लोज करना है तो शॉर्टकट की नंबर तेरह में तीन शॉर्टकट की मैं यूज करता हूं। जैसे मैं यहाँ पे पहले एक वर्कबुक नया लेता हूं और यहाँ पे नए वर्कबुक को क्लोज करके दिखाता हूँ। कंट्रोल डब्ल्यू, कंट्रोल डब्ल्यू से क्लोज होता है। फिर से मैं नया वर्कबुक लेता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इसे क्लोज करूँ, लेकिन कंट्रोल डब्ल्यू के अलावा तो कंट्रोल एफ फोर बटन मैं प्रेस करूँगा तो भी क्लोज होता है। और इसके अलावा और एक शॉर्टकट की अल्ट स्पेस सी, इससे भी क्लोज होता है। तो क्लोज करने के Shortcut Keys याद रखिए, कंट्रोल डब्ल्यू, कंट्रोल एफ फोर और alt space C. Shortcut key number 14 बहुत इंटरेस्टिंग है। I am sure कि ये बहुत सारे लोगों को पता नहीं रहेगा। अब बाद में लिख देना मुझे कमेंट सेक्शन में कि पता था कि नहीं है। फिलहाल मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ इस सेल पे और यहाँ पे इसे रेड कलर कर रहा हूँ। इस सेल को मैंने रेड कलर किया और यहाँ पे मैं कहीं पे भी कर्सर रखता हूँ और मैं यहाँ पे एफ फोर बटन प्रेस कर रहा हूँ। क्या हो रहा है, उसको रेड कलर आ रहा है, मतलब लास्ट एक्शन वो रिपीट करता है। I show you again. ज़्यादा ये वर्ड को मैंने सिलेक्ट किया एंड मैंने इसे बोल्ड कर दिया। अब मैं यहाँ पे कर्सर रखता हूँ और एफ फोर बटन प्रेस करता हूँ। क्या हो रहा है, वो लास्ट कमांड जो थी वो रिपीट हो रही है। सो लास्ट कमांड रिपीट करने के लिए आपको एफ फोर बटन प्रेस करना है, यानी कि जो फॉर्मेटिंग रहेगी या कुछ भी रहेगा वो यहाँ पे इस टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई हो जाएगी। इंटरेस्टिंग है तो कमेंट में जरूर लिखिएगा कि आपको पता थी कि नहीं पता थी। शॉर्टकट की नंबर 15 में मैं आपको बताऊं कि यहां से आप नई वर्कशीट इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन शिफ्ट एफ इलेवन ये शॉर्टकट की भी ना भूलिएगा। शिफ्ट एफ इलेवन से आप नई वर्कशीट इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे शीट नंबर 11 आपको दिखाई दे रहा है। आप जितनी बार शिफ्ट एफ इलेवन करेंगे उतनी शीट यहाँ पे इंसर्ट होती जाएगी। तो ये भी काम की चीज़ है। शॉर्टकट की 16 से 22 है बेसिक शॉर्टकट की, आपको पता रहेगी, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा क्योंकि जो बिगिनर्स है उनके लिए यूजफुल रहेगी। तो यहाँ पे ये डेटा अगर आपसे गलती से डिलीट हो गया तो इसे आप कंट्रोल जेड से अंडू करते हैं। शॉर्टकट की नंबर 16 में ये था। शॉर्टकट की नंबर 17, इसे आप दोबारा रीडू कर सकते हैं कंट्रोल वाई, यानी कि आपने अंडू किया उस प्रोसेस को रीडू करने के लिए control Y, control Z N undo, control Y N redo. दोस्तों पांडू नहीं है, अंडू पांडू नहीं समझने का। ओके, सो ये थी 16 और 17। 18 नंबर में मैं आपको बताऊं कि नई फाइल लेने के लिए, जैसे नई शीट लेने के लिए शिफ्ट एफ इलेवन था, नई वर्कबुक, नया वर्कबुक लेने के लिए कंट्रोल एन, कंट्रोल एन करेंगे तो यहाँ पे नया वर्कबुक आ जाता है। और इसे क्लोज करने के लिए तो मैंने आपको बता दिया था control W already. Shortcut key number 19 में है कंट्रोल ओ, ओपन करना, मतलब पहले आपने जो फाइल सेव की है Excel के अंदर वो अगर ओपन करनी पुरानी फाइल्स तो कंट्रोल ओ बटन प्रेस कीजिए, यहाँ पे आपको लिस्ट मिल जाती है रिसेंट फाइल की, या फिर आप यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करके अपने जो भी लोकेशन पे सेव है वहां से फाइल ओपन कर सकते हैं। कंट्रोल ओ याद रखना है, सिंपल है। शॉर्टकट की नंबर 20 में है कंट्रोल एस, यानी कि कोई भी वर्कबुक आपने बनाया उसे सेव करने के लिए कंट्रोल एस, यहाँ पे नया वर्कबुक मैं लेता हूँ कंट्रोल एन से और कंट्रोल एस करता हूँ तो यहाँ पे सेव के लिए आ जाता है। सेव अगर करना है तो यहाँ से आप उस फाइल का नाम वगैरह दे सकते हैं, कहाँ पे कौन से लोकेशन पे सेव करना है सिलेक्ट कीजिए, फाइल का नाम दीजिए and that's it. So save तो जनरली सबको पता होता है ना दोस्तों।
लेकिन सेव के अलावा शॉर्टकट की नंबर 21 में मैं आपको बताऊं कि सेव एज, जैसे कि ये एक्सेल शॉर्टकट की 101 की फाइल मैंने ऑलरेडी सेव करके रखी है, लेकिन मैं चाहता हूं इसे दोबारा सेव करूं, तो दोबारा सेव करने के लिए मैं करूंगा क्या, यहां पे सिंपली मैं F12 बटन प्रेस करूंगा। मतलब कोई भी फाइल मल्टीपल टाइम सेव करना है तो आपको F12 की जरूरत होती है और F12 बटन प्रेस करते ही सेव एज का डायलॉग बॉक्स आता है। ये जरूरी है क्योंकि इस फाइल को आप डुप्लीकेट बनाना चाहते हैं या इसका लोकेशन बदलना चाहते हैं सेव का, तो आप एक और कॉपी उसकी बना के रख सकते हैं इस तरह से F12 करके। F12 बटन भूलना नहीं दोस्तों, save as. Shortcut key number 22 में मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल पी बटन अगर आप प्रेस करते हो तो प्रिंट के लिए प्रिंट प्रीव्यू आ जाता है और यहां से आप प्रिंट वगैरह कर सकते हैं। वैसे भी प्रिंट की जो सेटिंग्स है अगर आपको सीखनी है तो प्रिंट से रिलेटेड एक स्पेशली वीडियो मैंने बनाया था जिसको मैं डिस्क्रिप्शन में जरूर दे दूंगा आपके लिए। एक्सेल में प्रिंट प्रोफेशनली कैसे करते हैं आपको नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो है जिसमें मैंने ये सारी सेटिंग्स डिटेल में एक्सप्लेन की है कि एक ऑफिस में एक्सेल को प्रिंट करते समय आपको क्या-क्या क्वेरीज आ सकती है और उसमें क्या-क्या सोल्यूशन हम कैसे निकाल सकते हैं, ये मैंने उस वीडियो में बताया, जरूर देख लेना। फिलहाल तो ये शॉर्टकट की नंबर 22 थी, अब बढ़ते हैं 23 की तरफ। शॉर्टकट की नंबर 23 में मैं आपको बताऊं कि एक्सेल में आप कहीं पे अटक गए तो वैसे भी मैंने बहुत सारी प्रॉब्लम के सोल्यूशन बताए, आप इंटरनेट ओपन करके उसका सोल्यूशन देख सकते हैं, मतलब यूट्यूब पे मेरा लर्न मोर चैनल सर्च करके। <laughs> लेकिन मैं आपको बताऊं कि एक्सेल से ही आपको हेल्प लेनी है तो आपको बस F1 प्रेस करना है। F1 ये है हमारी 23 नंबर की शॉर्टकट की जिससे एक्सेल में हेल्प ओपन हो जाता है। चलिए मैं यहाँ पे आपको प्रेस करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको हेल्प ओपन हो चुका है। इस तरह से आप यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मूलाज एंड फंक्शंस भी सीख सकते हैं अगर आप सेल्फ स्टडी करना जानते हो तो। वो इंटरेस्टिंग है दोस्तों, F1 जरूर एक बार करके देखिएगा। शॉर्टकट की नंबर 24 की बारी है। हमारी बहुत सारी स्पेलिंग मिस्टेक होती है क्योंकि इंग्लिश हमारी मदर टंग नहीं है, तो भैया होगी मिस्टेक्स क्योंकि हमारी इंग्लिश मदर टंग होती है तो हम नहीं करते, हमारी तो हिंदी मदर टंग है। वैसे हम हिंदी में भी इतना प्रोफेशनल नहीं बोलते, कुछ वर्ड इंग्लिश के उठा लेते हैं ना। <laughs> ओके, मैं ऐसा मजाक कर रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे अगर आपकी कोई मिस्टेक्स होती है तो उसके लिए सिंपल शॉर्टकट की है F7, जो कि यहाँ पे स्पेलिंग एंड मिस्टेक्स करेक्ट करने के लिए आपको हेल्प करेगी। चलिए मैं आपको यहाँ पे प्रेस करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे आपने लिखा है कॉम्प्यूटर वर्ड और इस कॉम्प्यूटर वर्ड को कंप्यूटर करना था तो आपको करना है यहाँ पे F7 प्रेस। F7 प्रेस करते ही वो एक डायलॉग बॉक्स बताएगा और उसमें आपको सजेशन देगा कि भाई आ, आपने जो लिखा है वो हमारे डिक्शनरी में नहीं है, तो आपको करना क्या है, इसमें से एक वर्ड चूज करना है और जो भी अच्छा लगे, मतलब जो भी अच्छा नहीं लगे, जो भी अप्रोप्रिएट आपको जो टाइप करना था वो लगे उसको आप चेंज कीजिएगा। यहाँ से आप सिंपली कर सकते हैं दोस्तों, है ना इंटरेस्टिंग। ओके दैट्स इट, इसके बारे में मैं इतना ही कहना चाहूंगा। शॉर्टकट की नंबर 25 में है कैलकुलेट। F9 प्रेस करके आप कैलकुलेट कर सकते हैं। F9 कैसे होगा मैं आपको बताता हूं। यहाँ पे जो फॉर्मूला टाइप किया है, अगर इस फॉर्मूला के अंदर के सेल को मैं सिलेक्ट करके मैं छोटा सा फॉर्मूला ले रहा हूं एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे, और अगर आप कोई भी फॉर्मूला में अंदर के सेल सिलेक्ट करके रेंज के F9 प्रेस करते हो तो आपको उसके अंदर जो सेल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं वो फॉर्मूला यहाँ पे एक्सप्लोर करेगा। तो कोई भी वर्कशीट के अंदर कोई भी फॉर्मूला है उसके रेंज को अगर आप सिलेक्ट करते हो तो उसके अंदर कौन कौन सी सेल्स की वैल्यूज इंक्लूड है वो यहाँ पे आपको दिखाएगा। ये इंटरेस्टिंग है, ये याद रखो। F9 प्रेस करके आप कोई भी फॉर्मूला में से देख सकते हैं, वो चाहे वीलुकअप का हो या कोई और फॉर्मूला हो, जो फॉर्मूला के अंदर की वैल्यूज एक्सप्लोर करने के लिए बहुत यूजफुल है दोस्तों। F9 इस शॉर्टकट की को जरूर याद रखना है। F9 को हम बोलते हैं कैलकुलेट, लेकिन F9 करने के बाद इसे दोबारा लाने के लिए कंट्रोल जेड करना है, एंटर नहीं प्रेस करना है। अगर एंटर प्रेस करोगे तो फॉर्मूला में प्रॉब्लम हो जाएगा। कंट्रोल जेड प्रेस करके उसे दोबारा जैसे था वैसे स्थिति में लाना है और एंटर बटन प्रेस करना है। याद रखिए F9 प्रेस करने के बाद एंटर नहीं करना है। क्यों, मैं आपको दिखा देता हूं। अगर आपने इसे सिलेक्ट किया और आपने इसे F9 प्रेस कर दिया, F9 प्रेस करने के बाद एंटर प्रेस किया, तो इसके अंदर की सेल जो होती है वो इस तरह से आ रही है इस फॉर्मूला में। अब यहाँ पे रेंज में मैं कुछ भी चेंजेस करता हूँ तो यहाँ पे ये चेंजेस होने वाले नहीं हैं क्योंकि वो फॉर्मूला एडिट हो गया है। तो F9 प्रेस करने के बाद दोबारा कंट्रोल जेड प्रेस करके उस फॉर्मूला के अंदर के जो कंटेंट है वो रेंज है वो तुरंत लाओ और उसके बाद एंटर बटन प्रेस करो तुरंत। अभी कंट्रोल जेड प्रेस करके होगा नहीं, आपको अभी रेंज सेलेक्ट करनी पड़ेगी। तो ये थी शॉर्टकट की नंबर 25। शॉर्टकट की नंबर 26 में ये शॉर्टकट की सबको जरूरत पड़ सकती है, इसे यूज कीजिएगा जरूर। Alt V Z, Alt V Z करेंगे तो एक जूम का डायलॉग बॉक्स आता है जो कि आपके Excel के सेल्स को बड़ा या छोटा करने के लिए यूजफुल होता है। Excel में मैक्सिमम जूमिंग होता है 400, मिनिमम होता है 10%, याद रखना है। और up and down arrow press करके आप यहाँ से कोई भी जूमिंग लेवल सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे कस्टम में जाकर आप जूमिंग लेवल टाइप भी कर सकते हैं। 350 मैंने टाइप किया, जूम, वाओ, अल्ट वी जेड, ये 26 नंबर की शॉर्टकट की हमारी। इसमें से आपको जो जूमिंग लेवल सिलेक्ट करना है वो आप सिलेक्ट कीजिए, एंटर कीजिए, that's it. Shortcut key number 27, अगर आप अल्ट प्रेस करते हो तो होता क्या है, अल्ट प्रेस करने से ऊपर home tab, insert tab, page layout tab, formulas tab, data tab, review tab, इनके लिए क्या क्या शॉर्टकट कीबोर्ड पे अवेलेबल है वो आपको दिखाई देता है। और अगर आप F10 प्रेस करते हो तो भी वही होगा जो अभी किया था मैंने। तो मैं यहाँ पे F10 प्रेस करूंगा तो आपको दिखाई दे रहा है जैसे मैंने अल्ट प्रेस किया था वही home tab, insert tab, page layout tab, formulas tab, data tab के लिए जो कीबोर्ड पे शॉर्टकट है। अगर आप H प्रेस करते हो तो होम के अंदर के सभी कीज हाईलाइट हो जाएंगे जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो सिंपल है, अल्ट या F10, ये है हमारी 27 नंबर की शॉर्टकट की जिससे होंगे आपके मेनूज के Shortcut Keys ओपन। आगे 28 नंबर शॉर्टकट की में है कंट्रोल F1। अगर आप कंट्रोल F1 प्रेस करते हो तो यहाँ पे रिबन गायब हो जाता है। आपको यहाँ पे प्रीव्यू में दिख रहा है ये रिबन जो होता है वो हाइड होता है, शो होता है। हाइड और शो एक ही होता है, वो डायरेक्टली मतलब कंट्रोल F1 पहले प्रेस करेंगे तो हाइड, कंट्रोल F1 दोबारा प्रेस करेंगे तो show, hide show hide show, आप इस तरह से कंट्रोल F1 से कर सकते हैं। शॉर्टकट की नंबर 29 में मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल शिफ्ट यू प्रेस करने से फॉर्मूला बार यहाँ पे बड़ा छोटा होता है, एक्सपांड होता है। आपको दिखाई दे रहा है फॉर्मूला बार पे जरा ध्यान दीजिए, जहां पे मैंने सिटी पिन कोड दिख रहा है वहां पे वैसे कोई फॉर्मूला नहीं है क्योंकि मैंने फॉर्मूला की कोई सेल यहाँ पे सिलेक्ट नहीं की है, इस सेल में फॉर्मूला भी नहीं है। सो कंट्रोल शिफ्ट और यू प्रेस करने से फॉर्मूला बार को एक्सपांड कर सकते हैं। जहां पे अगर आपके पास बड़ा फॉर्मूला है तो वहां पे वो दिखाई नहीं दे रहा है, तो आप कंट्रोल शिफ्ट यू प्रेस करेंगे, फॉर्मूला बार एक्सपांड होता है, फिर से दोबारा प्रेस करेंगे तो छोटा हो जाता है।
शॉर्टकट की नंबर 30 में है कंट्रोल F9, जिससे होगा आपका वर्कबुक मिनिमाइज। कंट्रोल F9 जो वर्कबुक करंट चालू है वही मिनिमाइज होगा, आपको दिखाई दे रहा है। पीछे जो वर्कबुक था वर्कबुक 6 वो दोबारा यहाँ पे आ रहा है। सो कंट्रोल F9 से होता है minimise workbook. Shortcut key number 31 में मैं आपको बताऊं कि आपके पास अगर ऐसा डेटा है और आपने इसे सिलेक्ट किया तो अगर आपको इसका चार्ट बनाना है तो यहाँ पे बस आपको प्रेस करना है F11। तो F11 जैसे प्रेस करोगे यहाँ पे चार्ट बन के आएगा। आप यहाँ पे नीचे देख भी सकते हैं। नीचे देखिए पहले डेटा में हमारा डेटा था, मतलब डेटा में जो भी डेटा मैंने रखा था, और चार्ट वन करके यहाँ पे चार्ट बन के आ रहा है, जो कि यहाँ पे मैंने जो डेटा सिलेक्ट किया उससे रिलेटेड तुरंत आ गया। मुझे बस F11 प्रेस करना है चार्ट इंसर्ट करने के लिए। और शॉर्टकट की नंबर 32 में मैं आपको बताऊं कि अगर आपने अल्ट F1 कर दिया, जैसे कि F11 से अलग चार्ट बनता था, अल्ट F1 से क्या हो रहा है, उसी शीट में चार्ट बन के रेडी होगा। अल्ट F1 याद रखिए, F11 यानी कि सेपरेट चार्ट होगा, अल्ट F1 यानी कि सेम शीट में ही चार्ट इंसर्ट होगा, नई शीट इंसर्ट नहीं होगी। शॉर्टकट की नंबर 33 में मैं आपको बताऊं कि यहां पे है कंट्रोल F, जो कि ऑलरेडी आपको पता रहेगा, यूज करते होंगे। फाइंड, यहां से आप कोई भी वर्ड फाइंड कर सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि सिंगल शीट में जो है, सपोज यहाँ पे इस शीट में है वो तो हम ऐसे फाइंड कर सकते हैं किशोर करके, लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन है जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे राइट साइड में ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। अगर आप पूरे वर्कबुक में ढूंढना चाहते हैं, इस वर्कबुक में बहुत सारी शीट्स है नीचे आपको दिखाई दे रही है, खाली डेटा एक नाम की शीट नहीं है, शीट 2, शीट 3, ऐसी बहुत सारी शीट है, और सब में मैं ढूंढना चाहता हूँ एक्सपायरी किधर है, एक्सपायरी, तो एक्सपायरी यहाँ पे फाइंड ऑल पे मैं क्लिक करूंगा, जहां जहां एक्सपायरी रहेगी वहां पे कर्सर तो जंप हो रहा है, कौन से भी शीट में रहने दो वो आ जाएगा, और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कौन से शीट में नीचे आ जाता है। सो कंट्रोल एफ फाइंड के लिए होता है। आप पूरे वर्कबुक में कैसे ढूंढना है समझ गए होंगे। कंट्रोल एफ को पूरे वर्कबुक में बहुत सारे लोगों को ढूंढना नहीं आता है, इसीलिए ये शॉर्टकट की मैंने यहाँ पे शेयर की। तो ये पूरे वर्कबुक में आपको ढूंढना आता था कि नहीं, ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना। आप बीच बीच में कमेंट लिखा कीजिए ताकि मुझे पता चलेगा कि आप वीडियो देख रहे हो। फिलहाल ये मुझे बताओ कि फिलहाल मैं आपको शॉर्टकट की नंबर 34 बताता हूं। जैसे कंट्रोल एफ किया तो फाइंड आता है, वैसे अल्ट एफ अगर मैं प्रेस करूंगा तो फाइल मेनू आ जाता है, यानी कि फाइल एक्सेस करने के लिए आप अल्ट एफ बटन प्रेस करेंगे तो फाइल आ जाता है। और वैसे अगर आप शॉर्टकट की नंबर 35 जानना चाहते हो तो अल्ट एच कीजिए, होम टैब आ जाता है, जो कि आपको ऑलरेडी पता है, मैंने बस आपको बताया। Alt H home tab, home tab में से कोई भी Shortcut Keys आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। अल्ट एफ और अल्ट एच हमेशा याद रखना है, बहुत सारे शॉर्टकट्स ये बहुत सारी जगहों पे आपको यूज हो सकता है। शॉर्टकट की नंबर 36 में मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल टैब, कंट्रोल टैब यानी कि एक वर्कबुक से आप दूसरे वर्कबुक में यहाँ पे स्विच हो सकते हैं। आपको दिखाई दे रहा है ओपन वर्कबुक जो भी है, एक्सेल शॉर्टकट की 101 मेरा ओपन है कंट्रोल टैब, और दूसरा वर्कबुक जो भी ओपन है बुक 6। तो एक वर्कबुक से दूसरे वर्कबुक में स्विच होने के लिए आप कंट्रोल टैब बटन यूज कीजिए। वैसे आप अल्ट टैब अगर प्रेस करते हो तो विंडोज में जो भी एप्लीकेशंस रनिंग है उनमें आप मूव हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल टैब से एक वर्कबुक से आप दूसरे वर्कबुक में यहाँ पे जंप कर सकते हैं, स्विच हो सकते हैं। शॉर्टकट की नंबर 37 में शिफ्ट F3 है। शिफ्ट F3 अगर आप प्रेस करते हो तो इंसर्ट फंक्शन का डायलॉग बॉक्स आता है। अगर आपको कोई फंक्शन इंसर्ट करना है जैसे वी लुकअप या फिर सम या फिर मैक्सिमम कोई भी है तो शिफ्ट F3 कीजिए, फंक्शन का डायलॉग बॉक्स आता है और यहाँ से आप फंक्शन इंसर्ट कर सकते हैं। वैसे इस फंक्शन को बहुत सारे अल्टर ऑप्शंस भी है, अल्टरनेट ऑप्शंस भी है, आपको पता रहेगा, लेकिन यहाँ पे मैंने बताया कि शिफ्ट F3 इसकी शॉर्टकट की इंसर्ट फंक्शन का डायलॉग बॉक्स आ जाता है, जहां से आप कोई भी फॉर्मूला फंक्शन इंसर्ट कर सकते हैं आपके सेल के अंदर। शॉर्टकट की नंबर 38 में है मैक्रो की शॉर्टकट की। मैक्रो अगर रन करना है, आपने बनाए हुए मैक्रो रन करना है तो अल्ट F8 प्रेस करना है, मैक्रो का डायलॉग बॉक्स आता है, यहाँ से बने बनाए मैक्रोज आप रन कर सकते हैं, क्रिएट भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं, नाम देके यहाँ पे क्रिएट का आइकॉन हाईलाइट होता है और क्रिएट भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं आपको बताऊं कि मैक्रो अगर आपको सीखना है तो उसके लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। मैंने ऑलरेडी मैक्रो से रिलेटेड Videos डाले हैं कि मैक्रो होता क्या है, कैसे बनाते हैं। अगर आप बिल्कुल नहीं जानते तो जरूर डिस्क्रिप्शन में मैक्रो की लिंक चेक कीजिएगा। शॉर्टकट की नंबर 39 में है ये जो मैक्रोज बनते हैं उसकी लैंग्वेज कहाँ पे सेव होती है, उसके लिए अल्ट एफ इलेवन प्रेस करना है। अगर आपको देखना है मैक्रोज कहाँ पे सेव होते हैं तो अल्ट एफ इलेवन प्रेस करके यहाँ पे उसके मॉड्यूल्स आ जाते हैं और उसको VBA बोलते हैं, विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशन, जो स्क्रीन आपके सामने आ रही है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Excel में अगर आप कुछ प्रोग्राम करना चाहते हैं, ऑटोमेटिक Excel आपका काम करे।
और ये विजुअल बेसिक अगर आपको एडवांस लेवल पे डिटेल में सीखनी है तो लर्न मोर प्रो डॉट कॉम यानी कि लर्न मोर ऐप पे ये कोर्स अपलोड होने वाला है नेक्स्ट आठ दिन में। मतलब इसका ऑलमोस्ट प्रोसेसिंग हो चुका है, मैंने बहुत सारे वीडियो रिकॉर्ड करके रखे, तो अगले आठ दिन में आपको लर्न मोर प्रो पे विजुअल बेसिक का कोर्स भी मिल जाएगा। फिलहाल तो यहाँ पे ढेर सारे और भी कोर्सेज अवेलेबल है, Excel mastery course and Excel का पूरा एम आई एस वगैरह कोर्सेज भी अवेलेबल है, वो आप चेक कर सकते हैं। लेकिन विजुअल बेसिक सीखने में इंटरेस्टेड है तो आठ दिन के अंदर ये कोर्स अपलोड हो रहा है। आठ दिन के बाद आप चेक करेंगे तो ज़रूर आपको वहाँ पर मिल जाएगा।
शॉर्टकट की नंबर 40 में मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल राइट एरो प्रेस करती है, आप डायरेक्टली राइट साइड के सेल में आ जाते हैं। कंट्रोल लेफ्ट एरो दिखाई दे रहा है आपको और control down arrow direct bottom के सेल में, कंट्रोल अप एरो। सो जो लास्ट सेल है उसमें मूव करने के लिए control left arrow, right arrow, control up arrow, control down arrow, ये आप 40 नंबर और 41 नंबर की Shortcut Keys यूज कर सकते हैं। 40 नंबर की यानी कि control left and right, 41 control up and down. अब बढ़ते 42 नंबर की शॉर्टकट की तरफ। 42 में है, अगर आप एक सेल आगे जाना चाहते हो तो वैसे राइट एरो करके जा सकते हैं आप ऐसे, लेकिन मैं आपको बताऊं कि टैब बटन प्रेस करके भी आप जा सकते हैं। लेकिन पीछे आना है तो क्या करेंगे आप, लेफ्ट एरो नहीं करना है, शिफ्ट टैब भी कर सकते हैं आप। शिफ्ट टैब करेंगे तो ऐसा प्रीवियस सेल पे जंप कर सकते हैं आप। टैब बटन से आगे जाना, शिफ्ट टैब से पीछे आना, ये है 42। अब बढ़ते हैं शॉर्टकट की नंबर 43। अगर कोई भी सेल पे कहीं पे भी जंप करना है आपको तो कोई भी सेल पे जंप करने के लिए आपको प्रेस करना है बस F5। जी हाँ, F5 प्रेस करते हो तो गो टू का डायलॉग बॉक्स आता है। वैसे इसके लिए कंट्रोल जी भी आप प्रेस कर सकते हैं। कंट्रोल जी प्रेस करेंगे तो गो टू का डायलॉग बॉक्स आता है। इसमें आपको जाना है, कौन से सेल पे जाना है, बी टेन पे जाना है, तो बी टेन टाइप कीजिए और ओके बी टेन पे भी आप जा सकते हैं। सिंपल है। गो टू से रिलेटेड जो भी सेटिंग्स है, गो टू में यहाँ पे एक स्पेशल आइकॉन है और गो टू स्पेशल में क्या क्या चीज़ें होती है इसके लिए भी मैंने वीडियो बना दिया है दोस्तों। ये बहुत सीखना जरूरी है। एक्चुअली आपको Excel एक्सपर्ट बनना है तो go to special, page special, ये सारी स्पेशल चीज़ें आपको सीखनी पड़ेगी दोस्तों। फिलहाल गो टू का यूज तो मैंने बता दिया कि कोई भी सेल पे जंप करने के लिए गो टू या F5 button आप प्रेस कर सकते हैं। शॉर्टकट की नंबर 44, यहाँ पे आपको मैं बताऊं कि कोई भी सेल में अगर फॉर्मूला है और उसे एडिट करना है तो आप F2 button press कीजिए, या फिर टेक्स्ट भी एडिट करना है तो भी F2 button. जैसे मुझे इस डेट में 16 करना है तो मैं यहाँ पे अगर डायरेक्टली टाइप करने जाऊंगा तो ये इरेज हो जाएगा, आपको पता है ऐसे। तो मैं करूंगा क्या, F2 button press करते तो एडिट एक्टिव सेल या एडिट एक्टिव फॉर्मूला, वहाँ पे फॉर्मूला है फिलहाल, तो फॉर्मूला एडिट करने के लिए भी आप F2 कर सकते हैं, एडिट एक्टिव सेल उसको कहा जाता है। F2 button याद रखिएगा। और अगर आप शिफ्ट F2 करते हैं, मतलब इस सेल के बारे में आपको एडिशनल कुछ लिखना है तो आपको शिफ्ट F2 करना है। ये है शॉर्टकट की नंबर 45, यानी कि शिफ्ट F2 करने के बाद आप यहाँ पे इस सेल के बारे में कुछ कमेंट लिख सकते हैं, इंक्लूडिंग फॉर्मूलाज वगैरह कुछ भी लब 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 लिख सकते हैं। मैंने कुछ नहीं लिखा यहाँ पे, लेकिन कोई भी सेल में अगर कमेंट लिखना है, एडिट करना है उस कमेंट को, तो शिफ्ट F2 याद रखना है। F2 होता है एडिट सेल कंटेंट, लेकिन शिफ्ट F2 होता है इंसर्ट कमेंट और एडिट कमेंट, याद रखिएगा। शॉर्टकट की नंबर 46, यहाँ पे अगर आपको कुछ कंटेंट कट करने, ये भी बेसिक शॉर्टकट की है, कंट्रोल एक्स कीजिएगा सिलेक्ट करके और दूसरी जगह पे कंट्रोल वी कीजिएगा, control X cut, control V paste, ये तो बेसिक शॉर्टकट की है ना। शॉर्टकट की नंबर 46 तो मैंने बताई, 47 भी बताई कट और पेस्ट, लेकिन 48 में मैं आपको बताऊं कॉपी और पेस्ट कीजिए, कंट्रोल सी और कंट्रोल we, ये भी आपको पता ही होगा यार, थोड़ी सी बेसिक शॉर्टकट की है जो मुझे लगा बताना चाहिए। लेकिन 49 नंबर की शॉर्टकट की जरूर आपको पता नहीं रहेगी। जैसे आप कॉपी करते हो और कंट्रोल अल्ट we करते हो तो पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स आ जाता है। कंट्रोल अल्ट we यानी कि पेस्ट स्पेशल, और पेस्ट स्पेशल क्या होता है मैंने वीडियो बना दिया है भैया, हाथ ऊपर कर देते हो क्योंकि दोबारा वीडियो नहीं बनाऊंगा, बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी देखा ही होगा, मैंने चैनल पे डाला है। कंट्रोल अल्ट we करेंगे तो पेस्ट स्पेशल का डायलॉग बॉक्स आ जाता है, जो कि शॉर्टकट की नंबर 49। शॉर्टकट की नंबर 50, लगभग आधे शॉर्टकट की तरफ हम पहुंच गए हैं। कॉन्ग्रेचुलेशन, अब तक आप वीडियो देख रहे हो मतलब आप Excel में एक्सपर्ट बनना चाहती हो, ये उसका साइन है दोस्तों। आप सबको मैं बधाई देता हूं कि आपने 50 नंबर की शॉर्टकट की तक वीडियो देख लिया है, आगे भी आप देखेंगे उम्मीद करता हूं।
Excel Shortcut keys का वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताने के लिए मैं वापस आ चुका हूँ। मैं आपको थोड़ा सा टाइम लेने वाला हूँ। यहाँ पे इन्फॉर्मेशन ये है कि इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर देना ताकि लोगों को पता चले कि ये वीडियो उनके लिए अच्छा है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिए, कमेंट भी कीजिए और साथ ही में हमारा एक ऐप है लर्न मोर, जिसके ऊपर आपको ढेर सारे ई बुक्स फ्री मिलने वाले हैं। आप ई बुक जाके पढ़ सकते हैं, साथ ही में आप मॉक टेस्ट अटेंड कर सकते हैं। कंप्यूटर का नॉलेज चेक करने के लिए हम वहाँ पे मॉक टेस्ट भी अपलोड कर रहे हैं जो कि बिल्कुल फ्री है, no need to pay. App पे जाकर बस रजिस्टर करना है और उसके बाद आप वहाँ पे वो सब चीज़ें सीख सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट और माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर का कोर्स भी यहाँ पे फ्री अवेलेबल है और कुछ पेड कोर्सेज है जो आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड करेगा विद Certificate, वो कोर्सेज अवेलेबल है। मास्टरी कोर्स है Excel का, जहाँ पे Excel में पूरी डिटेल नॉलेज दी गई है, मतलब Excel के अंदर Excel का पूरा basic to advance with formulas पूरा एक्सप्लेनेशन है, प्लस उसमें पावर क्वेरी है, मतलब डेटा क्लीनिंग एंड रिफाइन कैसे करते हैं, बड़ा डेटा है तो उसको रॉ डेटा को क्लीन करके हम उसके ऊपर एमआईएस कैसे बनेंगे, इसके लिए एमआईएस का कोर्स भी Excel मास्टरी कोर्स में अवेलेबल है। उसके अलावा भी ढेर सारे कंप्यूटर कोर्सेस है, ऐप पे जाकर खुद चेक कीजिएगा। मुझे इंफॉर्मेशन थी देनी थी, मैंने दे दी।
अब आपकी बारी है। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि Excel की Shortcut Keys हम सीख रहे हैं।
फिलहाल अल्ट एंटर करके देखेंगे क्या होता है ये शॉर्टकट की नंबर 50 में। होता क्या है कि अगर मैं यहाँ पे कुछ नाम लिखूं, जैसे मैंने नाम लिखा मेरा सतीश और ढवले मुझे लिखना है, तो मैं अल्ट एंटर बटन प्रेस करूंगा, मैं नीचे सेल में लिख सकता हूं। तो एक ही सेल में अगर आप एंटर बटन डायरेक्ट प्रेस करते हो तो नीचे के सेल में कर्सर आ जाता है, लेकिन आप उसी में एंटर करके लिखना चाहते हो तो अल्ट एंटर कीजिएगा, ब्रेक हो जाता है, नीचे आप लिख सकते हैं उस रो के अंदर इस तरह से। सिंपल है। शॉर्टकट की नंबर 51 में मैं आपको बताऊं कि ये इंटरेस्टिंग शॉर्टकट की है, बहुत सारे लोगों को शायद ये पता नहीं रहेगी, है क्या, मैं आपको बता देता हूं। तो इसके लिए मैं इस लिस्ट को यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूं और यहाँ पे नाम टाइप करता हूँ। इस नाम देने का क्या फायदा होता है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इसको मैं नाम देता हूँ, सेल्स ही नाम दे दिया, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैंने इसे सेल्स नाम दे दिया है इस लिस्ट को। अब मैं करता क्या हूँ, यहाँ पे इज इक्वल टू सम, मुझे सम करनी है, लेकिन सम के अंदर मैं यहाँ पे बस एफ थ्री बटन प्रेस करूंगा। एफ थ्री बटन प्रेस करने के बाद पेस्ट नेम में मेरे पास जो जो लिस्ट मैंने नाम दी है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसे सेल्स नाम दिया है, मैं ओके करूंगा और जैसे मैं सेल्स को सिलेक्ट करके ओके करता हूँ, यहाँ पे मैं एंटर बटन प्रेस करूंगा तो आपको दिखाई दे रहा है वो कैलकुलेशन, मतलब इसका टोटल हो चुका है, मुझे रेंज सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो जितने भी नाम मैं यहाँ पे असाइन करूँगा इस लिस्ट के लिए वो सारे के सारे मुझे इसे एफ थ्री में दिखाई देंगे। जब आप फॉर्मूला टाइप करेंगे, याद रखिए जब आप फॉर्मूला टाइप करेंगे तब आप एफ थ्री करेंगे तो नेम को पेस्ट करने के लिए स्क्रीन आती है, एफ थ्री यानी पेस्ट नेम्स। याद रखिए दोस्तों, यहाँ पे आप कोई भी नाम इसे सिलेक्ट करके पेस्ट कर सकते हैं जो कि आपने ऑलरेडी असाइन किया है, लेकिन आपको उसका नाम देना बहुत ज़रूरी है। इस लिस्ट को सिलेक्ट करके नाम दीजिए और नाम देते समय एक बात याद रखना है कि नाम में स्पेस वगैरह नहीं चलेगा, ये याद रखिएगा दोस्तों। ये शॉर्टकट की नंबर 52 और 53 में मैं आपको बताऊं कि 52 में ये है कि इस फॉर्मूला में सपोज मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं करना चाहता हूँ तो मैं एस्केप बटन प्रेस करूंगा तो ये कैंसिल हो जाता है, मतलब जैसे वैसे रह जाता है। या फिर इस फॉर्म यहाँ पे मैंने कुछ टाइप कर दिया और जो मुझे नहीं चाहिए था, पहले चाहिए था, जो पहले वाला डेटा था, तो एस्केप बटन प्रेस करने से वो पहला वाला आ जाता है। एस्केप बटन बहुत यूजफुल है, ये बहुत सारे लोग नहीं जानते, मतलब आपको गलती से आपके सेल में कुछ भी टाइप हो गया और आपको ये चाहिए तो इसे एंटर कर देना है। ये 53 नंबर की शॉर्टकट की है हमारी, और अगर आपको नहीं चाहिए तो एस्केप करना है, ये है 52 नंबर। सो 52 एंड 53 बहुत यूजफुल है, बहुत सारे लोग यूज करना नहीं जानते। एस्केप बटन का जरूर यूज कर कीजिए। एंटर करेंगे तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा, इस सेल में ऐड हो जाएगा, लेकिन एस्केप करेंगे तो ये पुराना जो कंटेंट है वो टाइप मतलब दिखाई देगा। एस्केप मतलब कैंसिल, एंटर मतलब accept, that's it. Shortcut key number 54 में है अल्ट एच एच। इससे क्या होगा, इस सेल को कलर आ जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे बिना माउस से इस सेल को अलग अलग कलर कर सकता हूँ, बस राइट एरो और लेफ्ट एरो घुमाऊंगा और जो कलर चाहिए वो सिलेक्ट करके यहाँ पे कलर अप्लाई करूंगा। Alt H H, alt press करके एच प्रेस कीजिए, फिर से एच प्रेस कीजिए। यहाँ पे ये सिक्वेंशियल शॉर्टकट की, मतलब आपको अल्ट एच प्रेस करने के बाद फिर से दोनों शॉर्टकट की प्रेस रखने की जरूरत नहीं, अल्ट एच प्रेस कीजिए, दोनों को छोड़ दीजिए और फिर से एच ही प्रेस कीजिए, यानी कि फिल कलर। और शॉर्टकट की नंबर 55 में मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे अगर डेटा है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये डेटा में बॉर्डर मैंने नहीं दी है तो मुझे बॉर्डर देना है तो मैं इसे सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट तो आप शॉर्टकट की से कर सकते हैं, मैंने माउस से कर लिया फिलहाल। आप इसके लिए अल्ट एच बी ए कर सकते हैं, बी ए यानी all border. Alt H B A मैं प्रेस करता हूं, यहाँ पे ऑल बॉर्डर आ चुका है। इंटरेस्टिंग, इसे मैं अंडू कर देता हूं। लेकिन आप आउटलाइन बॉर्डर अप्लाई करना चाहते हो तो शॉर्टकट की नंबर 56 करना क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और एंड प्रेस कीजिए। कंट्रोल शिफ्ट और एंड प्रेस करने से आउटलाइन बॉर्डर आ जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं, अभी आप मैंने सिलेक्शन हटा दिया तो आपको दिखाई दे रहा है, बस आउटलाइन बॉर्डर बाकी है। जैसे यहाँ पे मैंने इस रेंज को सिलेक्ट किया, कंट्रोल शिफ्ट और एंड प्रेस कर दिया, एंड प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये आउटलाइन बॉर्डर आ चुका है। तो बस आउटलाइन बॉर्डर के लिए कंट्रोल शिफ्ट एंड। और शॉर्टकट की नंबर 57 में इस बॉर्डर को हटा देना है, कंट्रोल शिफ्ट और अंडरस्कोर ये साइन प्रेस कर देना है। यहाँ पे आउटलाइन बॉर्डर गायब, outline border control shift and outline border remove, control shift underscore. Shortcut key number 58 जिसमें है कंट्रोल 9 रो हाइड हो जाएगा। देखिए रवि वर्मा हाइड हो गया और control shift 9 Ravi Verma show, control 9 hide, control shift 9 show, hide show, hide show. Okay, control 9 ये है 58 नंबर की शॉर्टकट की, कंट्रोल शिफ्ट 9 59 नंबर की शॉर्टकट की, जिससे होगा रो हाइड और अनहाइड। लेकिन अगर आपको कॉलम को हाइड करना है तो कंट्रोल और जीरो प्रेस कीजिए, कॉलम हाइड हो जाएगा। लेकिन कॉलम को अनहाइड करने की अनफॉर्चुनेटली मुझे शॉर्टकट की पता नहीं, मैंने कंट्रोल जेड कर लिया है। अगर आपको पता है तो डिस्क्रिप्शन में जरूर लिखिएगा। ये थी हमारी शॉर्टकट की नंबर 60। अब बढ़ते हैं 61 की तरफ। शॉर्टकट की नंबर 61 में है कि कोई भी सेल में अगर हमें फॉर्मेट अप्लाई करना होता है तो हमें फॉर्मेट सेल्स का डायलॉग बॉक्स चाहिए और उसे लाने के लिए कंट्रोल वन बटन प्रेस कीजिएगा। फॉर्मेट सेल आपके सामने हाजिर है दोस्तों। तो फॉर्मेट सेल्स कैसे लाना है समझ गए होंगे आप। फिलहाल मैं इसे एस्केप करके कैंसिल कर देता हूं। कोई भी डायलॉग बॉक्स को कैंसिल करने के लिए भी एस्केप यूज किया जाता है, ध्यान में रखिएगा दोस्तों। कंट्रोल वन, ये थी हमारी शॉर्टकट की नंबर 61। अब 62, 62 नंबर में अगर इस वर्ड को मैं स्ट्राइक थ्रू लाइन अप्लाई करना चाहता हूं, शॉर्टकट की नंबर 62 उसी के लिए बनी है फिलहाल, मतलब मैंने बनाई है। कंट्रोल 5 बटन प्रेस कीजिए, स्ट्राइक थ्रू, और अगर आप इसे रिमूव करना चाहते हैं दोबारा कंट्रोल 5। देखिए कोई वर्ड अगर आपको ऐसा दिखाना है कि इरेज किया हुआ है, कट किया है, तो कंट्रोल 5 कीजिए, कंट्रोल 5 दोबारा प्रेस कीजिए, रिमूव कर सकते हैं। तो ये थी शॉर्टकट की नंबर 62। 63 की तरफ बढ़ते हैं। इस नंबर को करेंसी फॉर्मेट अगर अप्लाई करनी है मुझे तो कंट्रोल शिफ्ट और मैं यहां पे डॉलर साइन अप्लाई करूंगा। कंट्रोल शिफ्ट डॉलर यानी कि करेंसी अप्लाई कर सकते हैं आप। इस तरह से करेंसी आ रही है। ये मेरा अपडेटेड वर्जन है इसलिए डायरेक्टली रुपीज साइन होके आ रहा है। अगर आपका पुराना वर्जन है तो आप ये डॉलर करके आ जाएगा दोस्तों, पहले बता देता हूं मैं आपको। सो कंट्रोल शिफ्ट और डॉलर यानी कि करेंसी साइन अप्लाई करना। शॉर्टकट की नंबर 64 जो कि है कंट्रोल शिफ्ट परसेंटेज, जो कि यहाँ पे इस सेल को परसेंटेज अप्लाई कर रहा है। फिलहाल तो इसको जरूरी नहीं है, लेकिन आप करना चाहते हो तो आप कर सकते हैं। सो कंट्रोल शिफ्ट परसेंटेज करने से डायरेक्टली वो नंबर परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाता है, परसेंटेज साइन भी वहां पे अप्लाई हो जाता है। शॉर्टकट की नंबर 65 जिसमें है कंट्रोल शिफ्ट, अगर हैश आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे उसको डेट फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता है। कंट्रोल शिफ्ट हैश अगर आप प्रेस करते हो तो डायरेक्टली डेट फॉर्मेट में आपको उस नंबर को देखने मिल जाएगा।
लेकिन ये ज़रूरी होता है जब आपका डेट नंबर में दिखाई दे रहा है तो आप उसे कंट्रोल शिफ्ट हैश कर सकते हैं उसको डेट फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए। इसके लिए आप मेरा डेट का वीडियो ज़रूर देखिए। अभी आठ दिन पहले ही मैंने वो वीडियो डाला था कि date formulas in Excel, description में लिंक है दोस्तों, देख लेना। शॉर्टकट की नंबर 66 जिसमें है कंट्रोल शिफ्ट और एट द रेट, जो कि टाइम फॉर्मेट बताएगा। कंट्रोल शिफ्ट हैश से डेट था, control shift at the rate time format बताता है। शॉर्टकट की नंबर 67 जो कि इसे वापस नंबर फॉर्मेट में लाना है तो कंट्रोल शिफ्ट और एक्सक्लेमेटरी मार्क, यानी जो ऊपर एक्सक्लेमेटरी मार्क आपको पता है एट द रेट के बाजू में है, उसे प्रेस करने से ये नंबर फॉर्मेट में आ जाता है। और इसे दोबारा जनरल फॉर्मेट में चाहिए जैसे पहले था तो शॉर्टकट की नंबर 68 कंट्रोल शिफ्ट और टिल्ड बटन आप प्रेस करोगे, टिल्ड बटन याद रखना है, control shift tilde button press करोगे तो ये जनरल फॉर्मेट में आ जाता है। बस दैट्स इट. शॉर्टकट की नंबर 69 में मैं आपको बताऊं कि मैंने कर्सर नीचे रखा और ऊपर के सेल में जो भी फॉर्मूला है, जो भी कंटेंट है वो नीचे चाहिए तो कंट्रोल इन्वर्टेड कोमा प्रेस कीजिए, आपको फॉर्मूला नीचे दिखाई देगा। फिर यहाँ पे आ रहा है control inverted comma copy formula और copy content from above cells, control inverted comma. और अगर मैं ये फॉर्मूला बहुत सारे सेल में फिल करना चाहता हूं तो शॉर्टकट की नंबर 70 का इस्तेमाल कीजिएगा, वो है control D fill down, control D fill down याद रखिएगा। शॉर्टकट की नंबर 70 और 71 में है। अगर यही मैं राइट साइड में फिल करना चाहता हूं तो शॉर्टकट की number 71 control R right, fill right, am I right? तो भैया कंट्रोल डी और आर आपके काम बहुत आसान कर देंगे, जरूर याद रखिएगा ये 70 और 71 नंबर की Shortcut keys. 70 नंबर शॉर्टकट की में मैं बताऊं कि आ, हमने अभी थोड़ी देर पहले इस रेंज को नाम दिया था, तो उस डायलॉग बॉक्स को मुझे दोबारा चाहिए जो कि मैंने F3 करके वहां पे लाया था। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल और F3 बटन प्रेस करूंगा, नेम मैनेजर यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन इस डायलॉग बॉक्स में आप उस नाम को एडिट भी कर सकते हैं, रेंज को एडिट कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आती है। लेकिन पहले नेम मैनेजर के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेम मैनेजर डायलॉग बॉक्स आता है, इसमें से आप इसे एडिट करना है तो एडिट कीजिए। इस रेंज का नाम बदल सकते हैं, आपने जो रेंज दी उसका नाम बदलना है बदल दीजिए। रेंज के अंदर सेल जो सिलेक्ट की वो भी चेंज करना है कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके लिए कंट्रोल और F3 बटन प्रेस करना है नेम मैनेजर लाने के लिए। शॉर्टकट की नंबर 73 में मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल F10 प्रेस करने से यहाँ पे Excel की स्क्रीन मिनिमाइज हो जाती, मतलब रिस्टोर हो जाती है, और दोबारा कंट्रोल F10 बटन प्रेस करने से ये ऐसा छोटा बड़ा छोटा बड़ा आप कर सकते हैं। वैसे इसके लिए अल्ट स्पेस और आर भी बनता है, अल्ट स्पेस और आर और अल्ट स्पेस और एक्स करेंगे तो ये मैक्सिमाइज हो जाएगा इस तरह से। सो कंट्रोल F10 से भी ये कर सकते हैं आप, control F10, control F10, control F10, control F10। तो शॉर्टकट की नंबर 73 मैंने आपको बताई कि कंट्रोल F10 से आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं, और अल्ट स्पेस आर से अगर इसे छोटा करेंगे तो शॉर्टकट की नंबर 74 यहाँ पे काम आ जाएगी, जो कि अल्ट स्पेस एक्स से मैक्सिमाइज हो जाएगा। अल्ट स्पेस आर और अल्ट स्पेस एक्स से भी इसे रिस्टोर करना, अल्ट स्पेस एक्स याद रखना है, अल्ट स्पेस साथ में और एक्स करेंगे तो मैक्सिमाइज, अल्ट स्पेस साथ में आर करेंगे तो रिस्टोर। ये थी 74। अब बढ़ते 75। तो 75 नंबर की Shortcut Keys में है कंट्रोल F9 यानी कि मिनिमाइज। दिखाई दे रहा है आपको Excel की फाइल पूरी मिनिमाइज हो गई।
याद रखना है कंट्रोल F9 अगर आप प्रेस करते हो तो Excel मिनिमाइज हो जाएगा, लेकिन अगर उसे दोबारा ओपन करना है तो अल्ट टैब ही आपको करना पड़ेगा, अल्ट टैब से ही वो ओपन हो जाएगा, याद रखिएगा। सो 75 नंबर की Shortcut Keys है कंट्रोल F9 और अब तक आपने 75 नंबर की Shortcut Keys कंप्लीट की है। इसका मतलब ये होता है कि आप एक्सपर्ट से भी एक्सपर्ट लेवल की तरफ जा रहे हो और इसके लिए आपको मैं बधाई देना चाहूँगा कि आप Excel में एक्सपर्ट बनने के लिए रेडी हो, इसीलिए अब तक ये वीडियो देख रहे हो। अब बढ़ते हैं 76 नंबर की शॉर्टकट। 76 नंबर शॉर्टकट की में है कंट्रोल F11, जिससे होगा एक मैक्रो नाम की शीट इंसर्ट, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। अब इसका यूज क्या है मैंने मैक्रो की वीडियो में बता दिया है, लेकिन मैक्रो नाम की शीट अगर इंसर्ट करनी है तो कंट्रोल F11 याद रखना है, जो कि डायरेक्टली मैक्रो नाम की एक शीट इंसर्ट करता है, नॉर्मल शीट नहीं इंसर्ट करता है, राइट। शॉर्टकट की नंबर 77 में मैं आपको बताऊं कि हम कंट्रोल ओ करते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है, फाइल ओपन का डायलॉग बॉक्स नहीं आता है, तो हम यहाँ पे प्रेस करेंगे कंट्रोल F12, जिससे फाइल ओपन का डायलॉग बॉक्स आपको डायरेक्टली मिलेगा, क्योंकि कंट्रोल ओ से आपको फाइल मेनू में चला जाता है और वहां पे आपको रिसेंट फाइल वगैरह वगैरह मिलती है, फिर ब्राउज पे क्लिक करना पड़ता है। इतना सारा करने से अच्छा आप कंट्रोल F12 कीजिए, डायरेक्टली ओपन का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। That's it. Shortcut की नंबर 78 में है कंट्रोल शिफ्ट F1, जो कि टैब और रिबन दोनों भी हाइड करेगा, आपके Excel को फुल स्क्रीन बना देगा। कैसे बनाना है याद रखिए, कंट्रोल शिफ्ट F1 दोबारा प्रेस कीजिए, दोबारा आ जाएगा। देखिए कंट्रोल F1 से खाली रिबन हाइड हो रहा था, दिखाई दे रहा है ना आपको, लेकिन कंट्रोल शिफ्ट F1 जो कि आपके पूरे स्क्रीन में टैब और रिबन है वो सबको गायब कर देगा, जादू कर देगा गायब करने के लिए। ओ अब दोबारा लाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट F1 करना ना भूलिएगा। और यहां पे फिलहाल ये था 78, नंबर 79 की तरफ बढ़ते हैं। तो शॉर्टकट की नंबर 79 में मैं आपको बताऊं कि अगर आप पूरा गायब करना चाहते हैं तो अल्ट वी यू भी है फुल स्क्रीन, यहाँ पे फुल स्क्रीन भी आ जाता है अल्ट वी यू प्रेस करने से, याद रखिए अल्ट वी यू. और अगर आप इसे गायब फिर से लाना चाहते हैं तो एस्केप बटन प्रेस कीजिए। अच्छा, ये जो हेडिंग्स दिखाई देती है ना, अल्ट वी यू करता हूँ मैं, हेडिंग्स में आपको दिखाई दे रहा है ए बी सी डी कॉलम्स और रोज दिख रहा है, ये भी आप हेडिंग्स गायब कर सकते हैं, व्यू मेनू से कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, व्यू में जाइएगा और यहाँ पे हेडिंग्स अगर आप हाइड कर देते हैं और अब अल्ट वी यू करते तो ये फुल स्क्रीन हो जाता है। और आप ये ग्रिड लाइन्स भी हाइड करते हो तो किसी को पता भी नहीं चलेगा ये Excel में है ये। सो अल्ट वी यू ज़रूर कीज करके देखिएगा। मैं एस्केप कर रहा हूँ इसे दोबारा लाने के लिए और हेडिंग्स को भी मैं यहाँ पे शो कर देता हूँ। शॉर्टकट की नंबर 80 की तरफ बढ़ते हैं। शॉर्टकट की नंबर 80 में है, अगर आप यहाँ पे इस सिलेक्शन को नेम में कर, मतलब इस सिलेक्शन को नाम देना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको तुरंत नाम दे सकते हैं। कैसे, मैंने आपको बताया था यहाँ से आप नाम दे सकते हैं, सिलेक्शन को रेंज में नाम देना है, इस रेंज को नाम देना है तो आप यहां से दे सकते हैं। लेकिन आप कंट्रोल शिफ्ट F3 अगर प्रेस करते हो तो यहां पे वो पूछ रहा है कि नाम किससे टॉप रो से क्रिएट करना है। चलिए टॉप रो, ओके। तो यहाँ पे आपको कुछ दिखाई देगा, मैं आपको दिखाता हूँ सिंपली।
कंट्रोल F3 प्रेस करके यहाँ पे नेम मैनेजर लाता हूँ और आपको एक नाम दिखाई दे रहा है, नेम से एक रेंज तैयार हो चुका है, किरण भोर अक्षय, ये दिखाई दे रहा है रेंज। चलिए मैं अच्छा दोबारा दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे ये सिटी कॉलम दिखाई दे रहा है, इसका मैं नेम तैयार करना चाहता हूँ तो मैं control shift F3 button press करूंगा और टॉप रो से मुझे इसका नाम तैयार करना है, तो ओके बटन जैसे मैं प्रेस करूंगा और फिर आपको यहाँ पे कंट्रोल F3 में नेम मैनेजर में दिखाऊंगा कि यहाँ पे सिटी करके एक रेंज तैयार हो चुका है। तो नाम असाइन करने के लिए बहुत आसान तरीका ही है, control shift F3, shortcut key number 80। अब शॉर्टकट की नंबर 81 की तरफ बढ़ते हैं। तो शॉर्टकट की नंबर 81 में हम जानते हैं, जैसे मैं सेल में एक नाम लिखता हूँ लर्न मोर चैनल, तो यहाँ पे ये नाम लिखने के बाद मैं प्रेस कर रहा हूँ alt H W. Alt H W से ये होता है रैप टेक्स्ट। दिखाई दे रहा है आपको रैप टेक्स्ट कैसे हो रहा है। टेक्स्ट एक के नीचे एक आ जाता है, उस कॉलम में वो नहीं बैठ रहा था तो रो की हाइट ऑटोमेटिकली रैप कर देता है, जो कि आपको पता रहेगा। ये होम टैब में यहाँ पे रैप टेक्स्ट ऑप्शन है, अल्ट एच डब्ल्यू, ये थी 81 नंबर Shortcut Keys. Shortcut key number 82 में मैं आपको बताऊं, यहाँ पे आपको दिखाई दे रही पांच शीट और मैं पांचों भी सिलेक्ट करना चाहता हूं तो कंट्रोल शिफ्ट और पेज डाउन अगर मैं बटन प्रेस करता हूं तो ये शीट सिलेक्ट हो रही है। अगर मैं कंट्रोल पेज अप और पेज डाउन करता हूं तो ये खाली जंप होता है, लेकिन कंट्रोल शिफ्ट पेज डाउन अगर आप प्रेस करते हो तो राइट साइड में सिलेक्ट होगी। अगर कंट्रोल शिफ्ट पेज अप करेंगे, मतलब सीट नंबर पांच पे आपका सिलेक्शन है और कंट्रोल शिफ्ट पेज अप करते हो तो ये इस तरह से लेफ्ट साइड की सिलेक्ट हो रही है। अभी ये सभी शीट एक साथ सिलेक्ट होने का बेनिफिट क्या है, अगर आप एक शीट में भी कुछ लिखते हो तो यहाँ पे ये सभी शीट में दिखाई देगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, सभी शीट में आ रहा है। तो एक शीट में अगर आपके पास कुछ फॉर्मेटिंग्स है, वो फॉर्मेटिंग अप्लाई करते हो तो सभी शीट में आ जाएगी। कंट्रोल शिफ्ट पेज अप या पेज डाउन आप करने से सभी शीट एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको उसके लिए माउस की जरूरत नहीं है। वैसे हाँ, माउस से कर सकते हैं आप, इस पर क्लिक करिए और शिफ्ट बटन प्रेस करके एंड पे क्लिक कीजिए, ये सिलेक्ट होता है। ये भी इजी है वैसे, लेकिन मैंने आपको शॉर्टकट की में भी बता दिया कैसे करना है कीबोर्ड के साथ। अगर आप आपके शीट में डेट इंसर्ट करना चाहते हैं, करंट डेट, तो आपको शॉर्टकट की नंबर 83 आनी चाहिए। कंट्रोल सेमी कॉलन प्रेस करना है, यहाँ पे आपको मिलेगी शॉर्टकट की नंबर 83 का रिजल्ट, डेट इंसर्ट हो जाएगी। शॉर्टकट की नंबर 84 में मैं आपको बताऊं कि कंट्रोल शिफ्ट कोलन करने से यहाँ पे टाइम इंसर्ट हो जाएगा। Control shift colon time insert होता है, कंट्रोल कोलन से डेट इंसर्ट होती है। शॉर्टकट की नंबर 85 में है create table. Shortcut key number 85 create table के लिए दो शॉर्टकट की है, एक है कंट्रोल टी और एक है कंट्रोल एल। तो कंट्रोल टी यानी कि इस डेटा को सिलेक्ट करके मैं टेबल में कन्वर्ट कर सकता हूँ, ओके, या कंट्रोल एल बटन प्रेस करेंगे तो भी हो जाएगा। टेबल क्रिएट करने का बेनिफिट क्या होता है, यहाँ पे ये फॉर्मेट तो ऑटोमेटिक अप्लाई होता है, फिल्टर का साइन भी अप्लाई होता है। और मैं आपको यहाँ पे बताऊँ कि अगर आप यहाँ पे नीचे लिखते हैं संजय, कुछ भी नाम लिखो और आगे लिखोगे तो टेबल के कंटेंट में ऐड हो जाता है। अच्छा, आपने यहाँ पे कुछ फॉर्मूला अप्लाई किया है तो यहाँ पे मैंने कुछ क्वांटिटी लिख दी और यहाँ पे मैं टोटल लिख देता हूँ। जैसे मैंने टोटल लिख दिया, आपको दिखाई दे रहा है वो फॉर्मेट में आ रहा है। और एक बार यहाँ पे जो भी फॉर्मूला आप लिख देते हो, एक ही बार में ये फॉर्मूला लिखने के बाद वो सारे सेल्स को अप्लाई हो जाता है। ये टेबल क्रिएट करने का बेनिफिट है। टेबल के वैसे भी और भी बहुत सारे बेनिफिट है, ज़रा इसे देख लेना।
शॉर्टकट की नंबर 86 में मैं आपको बताऊँ कि कोई भी शीट का नाम चेंज करना है, जैसे इस शीट का नाम है डेटा और मैं चेंज करना चाहता हूँ बेटा, तो करूंगा क्या, अल्ट एच ओ आर प्रेस करूंगा। अल्ट एच ओ आर प्रेस करने से होगा क्या, यहाँ पे शीट के अंदर कर्सर आ चुका और इसके डेटा की जगह मैं इसका नाम कुछ भी देना चाहता हूँ। चलो मैं अभी बेटा दे देता हूँ। यहाँ पे दिखाई दे रहा है नाम चेंज हो गया। नाम चेंज होने के बाद एंटर बटन प्रेस कीजिएगा दोस्तों। Alt H O R, alt H O R press करने से शीट का नाम चेंज कर सकते हैं। शॉर्टकट की नंबर 87 में मैं बताऊं कि Excel के डेटा में से कोई भी पर्टिकुलर डेटा चेंज करना है तो कंट्रोल एच बटन प्रेस कीजिए और कंट्रोल एच बटन प्रेस करने के बाद आप यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको नाम आ रहा है ऊपर फाइंड और रिप्लेस। फाइंड और रिप्लेस सबको पता रहेगा। जैसे मुझे यहाँ पे किसी का सरनेम चेंज करना है, काले की जगह मुझे इसे शिंदे करना था तो मैंने यहाँ पे रिप्लेस ऑल पे कर दिया, तो आपको दिखाई दे रहा है किशोर काले का शिंदे हो गया। तीन रिप्लेसमेंट जहाँ जहाँ काले था वहाँ पे शिंदे हो चुका है। तो ये थी शॉर्टकट की नंबर 87 जो कि है रिप्लेस कंट्रोल एच प्रेस करने से। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कोई वेबसाइट का नाम लिखता हूँ और मैं चाहता हूँ कि गूगल वेबसाइट का नाम लिखने के बाद गूगल पे चला जाऊँ मैं, तो उसके लिए कंट्रोल के बटन जो कि है शॉर्टकट की नंबर 88 को याद रखना है, कंट्रोल के और कंट्रोल के करने के बाद यहाँ पे वेबसाइट का नाम टाइप करना है आपको, राइट। जैसे यहाँ पे आ रहा है वैसे ही वेबसाइट का नाम गूगल, याहू, फेसबुक जो भी है वो टाइप करके आप इसे हाइपरलिंक में कन्वर्ट कर सकते हैं, हाइपरलिंक दे सकते हैं। अच्छा, हाइपरलिंक इतना ही नहीं करता है, हाइपरलिंक आप कोई वर्कबुक के लिए भी कर सकते हैं, प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट भी है और हाइपरलिंक के ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया, कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है हाइपरलिंक, ये भी आपको देखना है तो ज़रा मेरे चैनल पे आप राइट साइड में सर्च ऑप्शन रहता है, वहाँ पे हाइपरलिंक टाइप करेंगे तो आपको मिल जाएगा। हाइपरलिंक के ऊपर मैंने काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट भी बनाए हैं, ज़रा चेक कर लेना। सर्च बॉक्स पे सर्च कैसे करना है यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, राइट कॉर्नर में चैनल पे जाने के बाद सर्च बॉक्स आता है। अगर आप मोबाइल पे देख रहे हो तो सर्च बॉक्स नहीं मिलेगा शायद, लेकिन आप अगर कंप्यूटर पे देख रहे हो तो आपको सर्च बॉक्स मिल जाता है जहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। शॉर्टकट की नंबर 89 के लिए मैं आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला टाइप कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको फॉर्मूला दिखाई दे रहा है। शॉर्टकट की नंबर 89 समझते हैं हम, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इसे समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मैं यहाँ पे 89 के लिए फॉर्मूला लिया है मैंने। अब मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और करली ब्रेसेस अगर प्रेस करता हूँ तो ये फॉर्मूला का आंसर जिस सेल की वजह से आ रहा है वो सभी सेल्स हाईलाइट हो रही है। याद रखिए कंट्रोल शिफ्ट और ओपन करली ब्रेसेस, सिंपल है ना, आपको दिखाई दे रहा है। अभी आप बोलोगे यार ये तो ठीक है, आपने एडिशन किया था अभी, तो ये एडिशन किया तो ये सेल है, लेकिन ये क्यों हाईलाइट हो रही है? क्योंकि ये सेल इधर से आ रही है, दिखाई दे रहा है ना, ये जो आंसर है 341 ये इसकी वजह से आ रहा है। तो कंट्रोल शिफ्ट ओपन ब्रैकेट से वो पूरा फॉर्मूला का नेटवर्क दिखाएगा कि कौन से सेल से कौन सा फॉर्मूला आया है, कौन सा नहीं आ रहा है। सभी सेल्स इसके ऊपर, मतलब ये, ये सेल्स किन किन सेल्स के ऊपर डिपेंड है वो सभी सेल्स हाईलाइट होगी। अच्छा, अगर मेरा कर्सर यहाँ पे है और कंट्रोल शिफ्ट क्लोज ब्रैकेट में करता हूँ शॉर्टकट की नंबर 90, तो आपको इसमें समझ में आ रहा है कि उस सेल में अगर चेंज हो गए तो कौन कौन से सेल में उस सेल का फॉर्मूला इन्वॉल्व है। तो याद रखिए कि ये सेल में कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन कंट्रोल शिफ्ट क्लोज ब्रैकेट करने से वो बता रहा है कि इस सेल में अगर चेंज करेंगे तो इन सारे सेल में वो फॉर्मूलाज है तो उसमें चेंजेस होने वाले हैं। ये इंटरेस्टिंग है, ये एक बार करके देखिएगा जरूर। शॉर्टकट की नंबर 91 की तरफ बढ़ते हैं। अब बस 10 ही शॉर्टकट की बाकी है दोस्तों। अब तक आपने वीडियो देखा है इसलिए धन्यवाद। और अब देखिए 91 में मैं आपको बताऊं कि अगर आप वीलुकअप का फॉर्मूला लिख रहे हैं आप और वीलुकअप के अंदर आपको आर्ग्यूमेंट्स अगर इंसर्ट करने हैं तो कंट्रोल शिफ्ट ए कीजिए। देखिए सारे आर्ग्यूमेंट्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, मतलब फॉर्मूला के जो नीचे आर्ग्यूमेंट्स आते हैं, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं वीलुकअप फॉर्मूला लिख रहा हूँ और वीलुकअप के नीचे देखिए आप ये आर्ग्यूमेंट्स आ रहे हैं। आप ये ऊपर चाहते हैं फॉर्मूला में कंट्रोल शिफ्ट ए, कभी आपको एक्सप्लेन करना पड़े या फिर कभी भी कुछ दिखाना है किसी को तो कंट्रोल शिफ्ट ए से ये आर्ग्यूमेंट वहां पे आ जाते हैं जो कि आप इजीली दिखा सकते हैं। शॉर्टकट की नंबर 91 के बाद 92 की बारी है। 92 में मैं आपको बताऊं कि आपके पास जो डेटा है जिसमें ऑलरेडी फिल्टर है तो मैं आपको फिल्टर रिमूव करने के लिए शॉर्टकट की बताता हूं। Alt A T filter remove हो जाएगा। अल्ट ए टी से फिल्टर रिमूव होता है और अल्ट ए टी से दोबारा अप्लाई होता है। मतलब अल्ट ए टी ये शॉर्टकट की याद रखना है फिल्टर अप्लाई और रिमूव करने के लिए। जैसे मैं अप्लाई कर रहा हूं और रिमूव कर रहा हूं, आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है ये अप्लाई और रिमूव होता है। फिल्टर अप्लाई करना अल्ट ए टी, रिमूव करना अल्ट ए टी। अगर फिल्टर को अप्लाई करने की और कोई शॉर्टकट की आपके पास है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना, मैं इंटरेस्टेड हूं जानने के लिए दोस्तों। अगर इस डेटा पे मुझे पाइवट टेबल बनाना है तो इसके लिए मुझे प्रेस करना है अल्ट एन वी। ये है 93 नंबर की shortcut keys. Alt N V अगर आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे आ जाएगा पाइवट टेबल का डायलॉग बॉक्स, जो कि आप पाइवट टेबल यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं इस डेटा के ऊपर। तो पाइवट टेबल क्रिएट करने के लिए अल्ट एन वी याद रखना है, 93 नंबर की शॉर्टकट। 94 नंबर की शॉर्टकट की में मैं आपको बताऊं कि अल्ट इज इक्वल टू करने से डायरेक्टली ऑटो सम यहां पे आ जाता है। ऑटो सम जो कि यहां से हम फॉर्मूला में से देते हैं तो वही auto sum alt is equal to press करने से आ जाता है। Alt is equal to press कीजिएगा, आपको वो मिल जाएगा। अल्ट इज इक्वल टू याद रखना है, दैट्स इट. अगर मैं यहाँ पे कुछ टाइटल ऐड करना चाहता हूँ, चलिए मैंने एक रो ऐड कर दिया और इस टाइटल को मैंने नाम दे दिया स्टूडेंट डेटा, और स्टूडेंट डेटा और कुछ भी डेटा है तो मैं इसे यहां से यहां तक मर्ज करना चाहता हूं तो अल्ट एच एम सी ये आप प्रेस करके मर्ज कर सकते हैं। अल्ट एच एम सी अगर कीबोर्ड पे आप प्रेस करते हो तो ये मर्ज एंड सेंटर हो जाता है दोस्तों। अल्ट एच एम सी याद रखिएगा। कोई भी सेल के अंदर के फॉर्मूला सारे देखने के लिए आपको 96 नंबर का ये शॉर्टकट की आना चाहिए। कंट्रोल टिल्ड बटन अगर आप प्रेस करते हो तो सारे फॉर्मूलाज एक्सेल शीट में जितने भी फॉर्मूलाज दिए वो आपके सामने दिखाई देंगे। कंट्रोल टी दोबारा प्रेस कीजिए, फॉर्मूला गायब, शो गायब, show hide, I mean to say. Okay, shortcut key number 97 में है control shift enter, array create करने के लिए होता है। कहीं पे भी आपको अगर एरे तैयार करना है तो कंट्रोल शिफ्ट एंटर करना है। जैसे मैंने फ्रीक्वेंसी फंक्शन पढ़ाया था मेरे 31 एक्सेल पावरफुल फॉर्मूलाज के अंदर, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा हो तो जरूर देखिएगा, मैं रिकमेंड करूंगा। वो है 1 आवर 75 मिनट्स का वीडियो जिसमें मैंने 31 अमेजिंग फॉर्मूलाज बताए, पावरफुल फॉर्मूलाज बताए, जिसमें सबसे पहला फॉर्मूला मैंने फ्रीक्वेंसी बताया और फ्रीक्वेंसी के अंदर control shift enter button press करना है, जो कि यहाँ पे आपको स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ। Control shift enter button press करने से एरे में कन्वर्ट हो जाता है। उसको डिटेल में समझने के लिए आप जरा वो वीडियो देखिएगा, 31 एक्सेल पावरफुल फॉर्मूलाज, डिस्क्रिप्शन में लिंक है जी दोस्तों। ये बेसिक फिल्टर कैसे अप्लाई करना है हमने तो डेटा में देख लिया दोस्तों, लेकिन आपको मैं बताऊं कि यहाँ पे अल्ट ए क्यू से हम एडवांस फिल्टर अप्लाई करेंगे, जो कि हमारे 98 नंबर की शॉर्टकट की है। यहाँ पे आपको दिख रहा है अल्ट ए क्यू प्रेस करेंगे तो एडवांस फिल्टर का डायलॉग बॉक्स आता है। और एडवांस फिल्टर क्या काम का है, आ, मैंने वीडियो बना दिया ना यार। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बहुत सारे कॉलम में जब आप डेटा लिखते हो तो प्रॉब्लम ये होता है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है नेम ऑफ स्टूडेंट और यहाँ पे इस कॉलम की साइज एडजस्ट नहीं हो रही है, तो इसके लिए 99 नंबर की ये शॉर्टकट की प्रेस कीजिएगा, अल्ट एच ओ आई। जैसे आप अल्ट एच ओ आई प्रेस करेंगे, अल्ट एच ओ आई प्रेस करने के बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है कॉलम ऑटो फिट हो जाता है। अल्ट एच ओ आई अगर आप Excel में प्रेस करते हो तो भैया यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है उस कॉलम की साइज ऑटो फिट हो जाती है। और शॉर्टकट की नंबर 100 में मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे आपने कुछ फॉर्मेट किया है, जैसे आपको इसको बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन करना है और यही फॉर्मेटिंग आप यहाँ पे नीचे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ये प्रेस करना होगा, अल्ट एच एफ पी प्रेस करना है। अल्ट एच एफ पी प्रेस करने से ये ऊपर का जो है पूरा फॉर्मेटिंग आपके फॉर्मेट पेंटर में आ जाता है। माउस में देखिए और यहाँ पे आपको बस क्लिक करना है, ऊपर की फॉर्मेटिंग नीचे आ जाएगी। Alt H F P format painter. अच्छा, इसका फॉर्मेट हटा देना है तो, तो फॉर्मेट हटाने के लिए है ना 101 नंबर की, जो कि आज की वीडियो की लास्ट शॉर्टकट की अल्ट एच ई एफ अगर आप प्रेस करते हो तो इसका फॉर्मेट क्लियर हो जाता है। मतलब फॉर्मेट ऊपर का कॉपी करने के लिए मैंने बताया और फिर क्लियर करने के लिए भी मैंने बताया अल्ट एच ई एफ। ये सारी Shortcut Keys आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूं दोस्तों। जो भी Shortcut Keys आपको स्क्रीन के ऊपर नहीं समझ में आए तो डिस्क्रिप्शन से उस फाइल को डाउनलोड करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इंटरेस्टिंग Shortcut Keys है, 101 Shortcut Keys मैंने यहाँ पे बताने की आपको कोशिश की है।
इतनी सारी Shortcut Keys तो आपने सीख ली, अब बारी है कि भाई ये भी जान लो कि हमारे 6-7 और चैनल है जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। अगर आप और कुछ कंप्यूटर में मास्टर बनना चाहते हो तो उन्हें भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक करके रखिए ताकि आपको उनके ऊपर वीडियो आने पे नोटिफिकेशन मिलेगा। और ये सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री रहता है दोस्तों। और ऐप के ऊपर जो कोर्सेस और एप्लीकेशंस में मैंने कुछ चीज़ें दी है वो फ्री में है, उसका भी फ़ायदा लीजिए। डिस्क्रिप्शन में हमने लर्न मोर ऐप की भी लिंक दी, वो भी डाउनलोड कीजिए। लर्न मोर इंडिया ये एक वेबसाइट है हमारी जिसके ऊपर हमारे ब्लॉग्स वगैरह आते हैं, वो भी फ्री में अवेलेबल। तो बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, उसे ज़रूर चेक कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट आपने किया होगा। और भी Excel में मास्टर बनने तो ढेर सारे Videos इस चैनल पर आते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.